सवाल ये उठता है कि सागर भाई, क्या मैं अपने secret private photos Google Drive में सेव कर सकता हूं? क्या क्लाउड पे सीक्रेट डेटा स्टोर करना कहां तक सही है आज के वक्त में? <laughs> आज के वक्त में तो भाई देखो, सीधा आंसर है नो। बस वीडियो खत्म कर जाओ। <laughs> अगर वजह जाननी है तो देखते रहो भाई। मैंने आपको बताया था कोई भी सिक्योरिटी फुल प्रूफ नहीं होती, उसमें कुछ ना कुछ कमियां तो होती ही हैं। जो डेटा आपके हाथ में है, आपके पास है, आपको अपने आप पर भरोसा है। जो डेटा क्लाउड पर स्टोर्ड है उसका पूरा कंट्रोल आपके पास नहीं है, पीरियड। गूगल की सिक्योरिटी कितनी भी अच्छी हो, पर अगर आप अपना पासवर्ड ही किसी को दे दें तो क्या कर सकते हैं, राइट? और सर्वर पर कोई चीजें स्टोर्ड हैं, मतलब वो आपके पास नहीं है, और इसीलिए डेटा की प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए सर टिम बर्नर्स ली भी एक ऐसे इंटरनेट, एक ऐसे सोशल मीडिया का निर्माण कर रहे थे जिसमें जो डेटा है वो किसी और के सर्वर पर स्टोर्ड नहीं होगा। आपने देखा होगा Facebook ने डेटा चुरा लिया, ये डेटा चुरा लिया, कैम्ब्रिज एनालिटिका स्कैंडल हो गया, आपके डेटा का इस्तेमाल करके आपकी पसंद नापसंद को जाना जा रहा है, उसी हिसाब से आपको ऐड दिखाए जा रहे हैं, लोगों की पसंद का धंधा बना दिया गया है। आपने देखा होगा कि आप अपने गूगल पर सर्च कर रहे होगे कि आ, कोई मैं एक कार खरीदना चाहता हूं, और आप देखोगे कि Facebook पर आपको कारों की ऐड आ रही है। अगर आप करोगे कि मैं मिक्सर ग्राइंडर क्या कौन सा बेस्ट होता है, तो आप किसी भी सोशल मीडिया पे चले जाओ, आपको फिर वही चीजें नजर आएंगी, उसी के ऐड नजर आएंगे। कपड़ों का देखो तो फिर कपड़े के ऐड आते हैं। लेडीज साड़ी गलती से सर्च कर दी तो फिर तो भैया आपको साड़ी सूट ही नजर आएंगे। तो इन लोगों को कैसे पता, इन सब लोगों को कैसे पता रे कि मुझे ये खरीदना है? मतलब कहीं तो डेटा जा रहा है भाई हमारा, हमारी कुकीज, हमारा डेटा, हमारे सर्च रिजल्ट्स, सर्च हिस्ट्री, हमारे चॉइसेस, हमारी पसंद नापसंद इन लोगों को पता है। जब ये पता है तो आपके यहाँ का जो डेटा स्टोर्ड है क्या वो पता नहीं हो सकता? हो सकता है। सीक्रेट डेटा से क्या मतलब हो सकता है? ऐसा कोई भी डेटा जो आप ही को पता होना चाहिए, कोई ऐसी पोयम, कोई ऐसे टेक्स्ट जो आप किसी को नहीं दिखाना चाहते, राइट? मे बी ऐसा आप फनी वे में कहीं डांस कर रहे हैं घर में अजीब पागलों की तरह, <laughs> तो वो आप नहीं दिखाना चाहते। आपके कलीग देखेंगे बोलेंगे ये तो पागल हो गया भाई। घर में आप हाफ पैंट में बैठ के ऐसे भंगड़ा कर रहे हो, सब लोग करते हैं, राइट? तो वो नहीं चाहते कि <laughs> सब लोग करते हैं। अब बोलेंगे सागर भाई ये कैसी बात कर रहे हो, हम तो नहीं भंगड़ा करते हाफ पैंट में। आप नहीं करते, लेकिन जो नॉर्मल लोग हैं वो फन के लिए करते हैं घर में। ऐसे कभी से आपके फैमिली के Photos हो सकते हैं, आपकी फैमिली में ऐसे फ़ोटो हो सकते हैं जो फैमिली में ही रहने चाहिए, राइट? ऐसे फ़ोटोज़ होते हैं तो वो आपको नहीं स्टोर करने चाहिए। बाकी और क्या नहीं स्टोर करना चाहिए? सीक्रेट चीज़ें आपकी बहुत कुछ हो सकती हैं, जैसे आपका आधार कार्ड, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, आपके टेंथ की मार्कशीट। कुछ लोग क्या करते हैं, उन सबको स्कैन कर करके गूगल में स्टोर करके रख लेते हैं। वही ये सब कोई गूगल में स्टोर करने की चीज होती है? अपना आधार कार्ड, अपना बैंक की पासबुक, अपना जन्म प्रमाण पत्र, अपना सब तरह का प्रमाण पत्र, सब पीएचडी की डिग्री, पीएचडी की दुई दुई हजार की नोटें, जो भी है, घर में गई आवत है का कार्ड, सब गूगल पे है भाई। अब ये सब मत कर लेना। क्या स्टोर करना चाहिए? आपके नोट्स, <laughs> आपके स्टडी नोट्स, और आपका कोई भी ऐसी चीज जो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है उन्हें स्टोर करो आप। आपके गाने, है ना, वो सारी चीजें स्टोर करो आप, कोई दिक्कत ही नहीं है। ऐसे Photos फैमिली के जिसमें कुछ नहीं है, बिल्ली के फोटो हैं, पहाड़ में खड़े हो आप ऐसे, ये सब स्टोर करो। अपनी यादें, मेमोरीज, टूर पे गए हो वो डाल लो, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन अपना आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, जन्म प्रमाण पत्र, डिग्रियां, रेज्यूमे, कुछ लोग रेज्यूम बोलते हैं, रेज्यूमे, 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 ये सारी चीजें नहीं डाल के रखनी चाहिए। मतलब रेज्यूमे तो खैर पब्लिक कर सकते हो, बट आप एक आइडिया को समझ गए तो बिग नो, गूगल पे ये सब चीजें नहीं, नहीं करनी चाहिए भाई, क्या बात कर रहे हो आप। <laughs> तो ये मेरा कहना है। अब बोलेंगे सागर भाई तो फिर मेरे लोकल जो मैं स्टोर करके रखता हूं वो भी तो रिस्क में है ना, अगर मेरा फोन किसी के हाथ में लग गया तो। भाई ऐसे तो होने को कुछ भी हो सकता है। फिर आप क्या करो, अपने फोन को सिक्योर कर लो। अब पुलिस सागर भाई सिक्योर कैसे करते हैं? <laughs> मैं बनाऊंगा ना पूरा एसी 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 संडास। देखो मैं बताता हूं, सबसे पहले आपका फोन का जो लॉक होता है पैटर्न वाला, वो होना चाहिए, राइट, सबसे पहली चीज। दूसरी चीज कि आपका जो डेटा आपको स्टोर करना है वो आप अलग-अलग किसी फोल्डर में स्टोर करके रखो, अंदर ही अंदर, अंदर ही अंदर। दूसरी चीज। अब ये तीसरी चीज कि आप फाइनली उसको इनक्रिप्ट कर दीजिए। डेटा इंक्रिप्शन की बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं। डेटा इंक्रिप्शन आजकल तो विंडोज में भी आता है, उसको आप इनक्रिप्ट कर दो या आप उसे जिप में करके पासवर्ड सेट कर दो। जिप का पासवर्ड होता है और सेवन जिप में, आर ए आर आर्काइव में, ठीक है, उसे पासवर्ड सेट कर दो और फिर उस आर्काइव में पासवर्ड सेट करने के बाद उसे इनक्रिप्ट कर दो। फिर तो बेटे फुल प्रूफ सिक्योरिटी। हालांकि फिर भी सिक्योर नहीं है, लेकिन भाई उसको क्रैक करने में पचास साठ सत्तर साल लगेंगे।
इतना वक्त किसके पास है दोस्त? आपके पजामे के डांस में कोई सत्तर साल क्यों देना चाहेगा? सवाल ये उठता है। तो नॉर्मल लोगों की सिक्योरिटी इतनी बहुत है। फिर से मैं रिप्लाई, फिर से रिप्लाई नहीं, मैं रिपीट करना चाहता हूँ कि पहला, फ़ोन का जो आपका पा, वो पासवर्ड लगा के रखा है, पैटर्न कोड या जो भी लगा के, राइट, चार डिजिट का तो नहीं होना चाहिए, <laughs> थोड़ा सात सात आठ का होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अलग अलग फोल्डर में रखो अंदर। उसके बाद उसे अगर ज़्यादा सेंसिटिव है तो फिर उसे आर्काइव में डाल दो और उस आर्काइव का पासवर्ड सेट कर दो, और उस आर्काइव में जो पासवर्ड सेट है उस आर्काइव को भी इनक्रिप्ट कर दो। हालाँकि आपको पढ़ने में, रीड करने में उस डेटा को दिक्कत होगी, बट आप सेफली सेव करके रख सकते हो और आप मेक श्योर कि आप अपना फोन किसी को ना दो। सिंपल एज दैट। ऐसे सिक्योर रख सकते हो। गूगल पे नहीं सेव करते हैं बे, ये सिक्योर नहीं होता है। तो ये कुछ टिप्स आप फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आपको आसान भाषा में इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। स्टेगनोग्राफी, हिडन फाइल्स और हाइडन फाइल्स और अलग-अलग तरह की जो टेक्निक्स होती है वो मैं फिर कभी बात करूंगा। ऐसी बहुत सारी टेक्निक्स हैं जहां पर आप डेटा को छुपा सकते हो। ऐसी टेक्निक्स भी हैं कि आप एक इमेज के अंदर एक दूसरी इमेज को छुपा के रख सकते हो। ऐसी टेक्निक मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ, आप सर्च कर सकते हो बाद में, ठीक है। अलग-अलग आइडिया हैं डेटा सेव करने के। आप चाहें तो किसी आर्काइव में बना के उसको हिडन फाइल्स में कर सकते हैं कि नॉर्मल फाइल एक्सप्लोरर में वो नज़र ही नहीं आएगी। जैसे एंड्रॉयड में कई लोग करते हैं कि डॉट लिखने के बाद फोल्डर का नाम डालते हैं, देन वो गैलरी में शो नहीं होता उस फोल्डर में आप जो भी चीज़ डालना चाहो। ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं, ये सिक्योर तो नहीं करती, बट ऐसी कोई चीज़ है कि अगर आप उसे गैलरी में नहीं शो करना चाहते हो तो आप एंड्रॉयड में डॉट देने के बाद उस फोल्डर का नाम लिखो तो एक्चुअली वो सिस्टम फाइल वाला फोल्डर बन जाता है जो कि गैलरी में शो नहीं होता। ये एक्सटेंशन इसलिए यूज़ होता था कि एप्लीकेशन डेटा जो स्टोर हो वो गैलरी में शो ना हो, क्योंकि कोई भी एप्लीकेशन चलती है तो उसमें बहुत छोटी छोटी पीएनजी फाइल्स होती हैं जो आपकी नॉर्मल गैलरी में शो होंगी तो आपकी सारी गैलरी थंबनेल सही पर जाएगी। ये टेकी लोग ही समझ पा रहे होंगे, अगर आप नहीं समझ पा रहे तो जस्ट इग्नोर कर दो, just follow my tips and you will be safe, don't worry. तो वही है, हैकिंग सीखनी है तो भाई चेक कर लो सब जो मैं बोलता हूँ, सब्सक्राइब कर लो। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.